नमस्कार सुबा समचार में मैं दीपाक आपका हार्दिक श्वागत करता हूँ और दीन बर की तमाम बड़ी खबरों को ले करके आपके समख चेक बर फिर से हासर हैं तो खबरों को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आप किसे भी खबर को मीश्ट ना कर पाएं खबरों को आज बस्तार से बताने से पहले हेड लाइन्स पर नजर देखते फिर खबरों को देखेंगे बस्तार से तिश्परताप यादों ने रचा बड़ा इतिहास से एक बार फिर से जय जयकार के साथ तिश्परताप यादों की नई मजबूती देखने को मिली जहां लोगों ने तिश्परताप यादों के लिए कई बड़े नई कबातों को रखा 37 आज की बड़ी खबरों में देखेंगे किस तरीके से मुके सहनी की वोड बैंक में आई नई भृधी ने मुके सहनी को बोलने का एक नाया मौका दे दिया है जिसके बाद में वह और बीजेपी से जुड़ी कई अन्य खबरे सामने आई है इसके साथ आज की बड़ी खबरों में जानेंगे किस तरीके से राहूल गादी ने 2024 की चुनाओं से जुड़ी नितीस कुमार रतिशश्वी आदों के लिए राहत बड़ी खबर दी है तो क्या है नई जनकारी करेंगे बस्तार से बात और आज की बड़ी खबरों में नितीस कुमार क्या सचमुच परधान मंत्री बनने जा रहे हैं परधान मंत्री के दोर में नितीस कुमार का जो मजबूती है वो सचमुच आगे निकलता दिखाए दिया इस पर भी करेंगे बस्तार से बात समझने ही कोशिश करेंगे किस तरीके से एमके सालीन के बेटे ने जो बयान दिया इस पर तमिलनाडू में मचे बवाल पर एमके शालीन डाई में जोते नजर आएं और किस तरीके से उनकी मजबूती के लिए नया कोसिस किया जा रहा है साथी साथ चिराक पास्वान और भारतिये जनता पार्टी की नई रण नीतियों के बारे में विस्तारित संपुर्ण जनकारी देने का पर्यास करेंगे कश तरीके से भारतिये जनता पार्टी उन्हें परधानमंट्री और मुखमंत्री के साथ नई तस्बीरों को बिहार में साज़ा करना चाहती है आज की बड़ी खबरों में जानेंगे सीट कालीन सत्र में किन मुद्धो पर हो सकता है बात और सरकार किन बजट को पेस करने के लिए अपने सबसे बड़े मजबूत कोसिस करपती है इस पर भी करेंगे वस्तार सबार दिरेंदर शास्त्री ने 2024 की लोकसभा एलेक्शन से जूड़ी कई अन्ने बड़ी बिस्यों पर अपना भविस्वारी करते वे क्या कहा आईए देखने का प्रयास करेंगे आज की बड़ी खबर में जानेंगे अखले सियादों के जूड़ी अन्ने बड़ी नड़ीतियों के बारे में और सीटों के बटवारे इंडिया गटबंधन में आई नई जोर में क्या है नया असर बंदे भारत एक्सप्रेश की क्या है नई जियां सिलाएं और 2024 में बंदे भारत एक्सप्रेश हिंदोस्तान के कोने कोने में दोड़ेगी डिस से बूलेट ट्रेन का सपना पूरा करने ही कोशिश दिखाई देगी साथी साथ मलीका अरजुन खडगे जब से कॉंग्रेस से राष्टिया अध्यक्ष बने तब से लेकर कि आज तक कॉंग्रेस ने अपने आपको देश के अंदर मजबूत का गार्त लिजाने का प्रयास दिया है फटाफट खबरों में देखेंगे कि इस वक्त सोनिया गादी ने यहां किस तरीके से मधपरदेश और तमाम अन राज्यों में अपनी भरपूर मजबूती का डंका पीटा है ब्रेकिंग निउज श्वक्त की देखेंगे बिहार के सिक्षा विवस्था के बारे में बड़ी रण निती और बिहार के सिक्षा विवस्था को सुधारने के लिए मंतरी के प्रयास पर किस तरीके से लगी मोहर और आज की बिग ब्रेकिंग निउच एक और है त्यश्मी यादो से जुड़ी जो त्यश्मी यादो को CEM के तौर पर पेस करने वाले बड़े नेता नितिस कुमार को परधानमंतरी को पाधी कैसे देना चाहते करेंगे बिग ब्रेकिंग निउच में आज की बड़ी खबर बात करेंगे पपू यादो के इंटिया गरवन्दन से चुड़े तार पर क्या है पपू यादो की रणनीति और पपू यादो खुद को कैसे करना है मजबूत इसके साथ बिग ब्रेकिंग निउच इस वक्त की बड़ी ख ममता बनार्ची की टीमसी ने कुलकत्ता समय देश के अंदर कमाल करते वे नई तस्वीरों को साजा कैसे कर दिया है। आई तस्वीरें बिहार से सामने निकल करके आई है। बड़ी ख़बार इस वक्त के मुख्य समचार में बात करेंगे कि किस तरीके से राजस्थान मत प्रदेश और तिलंगाना जैसे राज्यों में चुनाओं के पास तक महुँची क्या है नई खबरें और जनता क्या कर रही आज की बीग बेकिंग निउस में बात करेंगे नितिस कुमार की मजबूत रणनीती और परधान मंतरी बनने के सपनी को सकार होते हुए देख क्या है नितिस कुमार के आगे की रणनीती और आज की बड़ी और मुख्य समचार में जानेंगे किस तरीके से एक बार फिर से भ तिश्वी यादों ने जातियत जंगरना कराये जाने के बाद में खुद को मजबूत कर लिया है जिसके वज़ा से देश के परधानमंत्री बनने के लिए नितीश कुमार को आगे प्रेणना देना और अपने आपको मुखमंत्री बनाने के कवायत में जूर जाना ये तिश्वी यादों को मिली नई मजबूती ने 2024 के अंदर खुद के लिए एक बड़ा प्रयास करना सुरू कर दिया है दोस्तों अगर अभी तिश्वी यादों को सपोर्टर समर्थन करना चाते हैं तो इस वीडियो पर आज 5000 लाइक उमीद करते हैं तो लाइक जरू कर और इसके साथ ही साथ राजस्थान जैसे राज्यों में छतिसगर जैसे राज्यों में दुवारा से बंती दिखाई दे रही है इन राज्यों में कॉंग्रेस ने देश के लोगों का ध्यान केंदरित कर रखा है जिसके वज़े से सेमी फाइनल के इस मुकाबले को वह दिख बताना चाहते हैं देश के लोगों को ये भी बताना चाहते हैं कि देखिए चुनाओ का मुद्धा बिसेश तोर पर यही होना चाहिए जो इस बार होने वाला है बिसेश तोर पर लोगों का ध्यान केंद्रिट कर यह बताने की प्रयास हो रही है कि हम मुद्धों पर बाते करे और जितना capability हो सकती है उतना जादा प्रयास करते हुए देश के नागरिकों को मजबूत करने का हम सभी बड़ा प्रयास करेंगे तो एक बार फिर से मजबूत कगार की मजबूती देखने को मिली खबरे निकल कर सामने आ रहे इस वक्त कहीं न कहीं जो इस वक्त राजस्थान से जहां राजस्थान के मुखमंतरी असोगहलोत की ताकत देखने को मिल रही है असोगहलोत ने साफतोर पर भारतिये जन्तापाटी का शुप्रा साफ कर रखा है इंडिया गडवन्धन के तमाम बरिष्ट और मजबूत निताओं ने यहां साबित कर दिया है कि इस बार इंडिया गडवन्धन सत्ता में आएगी शत्ता वापसी करने के सबसे बड़े जोर को देखते हुए इस वक्त भारतिये जन्तापाटी का पूरा निउ हिल चुका है 2014 में भारतिये जन्तापाटी ने जिस समराज को खड़ा करते हुए देश के लोगों के सामने खुद को समर्पित किया था वो समराज भी धीला हो पड़ा है इस समराज के तमाम बड़े बड़े योद्धा धरासाही होते चले जारे जिसके वज़ा से राजस्थान की कुरसे भी डगमगाती नजर आई है अश्वक गहलोद ने कहा है भारतिये जन्तापाटी को रोक देंगे और सत्ता में आने से रोकने की बातों को कहकर मुस्कुरा रहे थे जिसके वज़ा से राजस्थान में भी कई नई सरगर्मिया तेज हो गई है खबरे सामने निकलकर आ रहे है सक्तिशिन यादों को ले करके शक्तिशिन यादों ने कहा भारतिये जन्तापाटी जुमलेबाजी वाली सरकार चलाती है भारतिये जन्तापाटी के बारे में कौन नहीं जानता जब तक वह त्यश्वी के बारे में लालु पुरसाद यादो के बारे में ना कह दें तब तक चीजें ठीक नहीं होती है और ऐसे में इस बयान को कहे जाने के बाद में उन्होंने साफ तौर पर बताया कि अगर बीजेपी कुछ कह रही है तो लोगों का ध्यान नहीं है परिवारवाद को वो खुद बचा रहे हमें परिवारवाद का क्या जेडियू के नेता ने लहराया पिष्टल तो पूछे पत्रकार के सवाल पर दे दी गाली जिसके बाद में मचा जेडियू आफिस के बाहर खूब बवंडर आखिरकार जेडियू के नेता ने किस बात पर गाली दी दर्शल एक मामला होस्पीटल का है जिसमें जेडियू के प धायक ने कहा लाइसेंस है तो लहराएंगे ना और ऐसे में इस तमाम चीजों को लेकर खबर लेकिन अब इस धोल पर कोई थरकने वाला नहीं है क्योंकि सभी को पता है चुनावी मुद्दा बस चुनावी मुद्दा ही रह जाता है चुनावी एजेंडे कुछ समय के लिए होते हैं सरकार बनने के बाद में भूल करके और लगातार इसकी कीमतें असमान क्युचायों पर ले जाकर करकर रख दी जाती है जहां संघर्स करते वे आम जंता को पहुँचना पड़ता है खबर निकलकर सामने आरे इस वक्त ठाकुर और पंडितों को ले करके दर्शल ठाकुराने अंदाज में जिस आनंद मोहन को जेल से बाहर लाया गया आनंद मोहन ने कहा भीखारी नहीं हूँ और भीख मागने के लिए तो आया नहीं हूँ ऐसे में मैं रचूंगा इतिहाज और आखिरकार बिहार में संघर्स की कहानियों को जातिकत जनगरना के बाद मैं खूब देखा जा रहा है अब राजबुतों के अच्छे खासे वोट पर नजर तो इस वक्त आनंद मोहन की भी है जिसकी पूरी लडाई में वो लड़ रहे हैं मजबूती से बड़ी ख़बा निकलकर सामने आ रहे हैं इस वक्त जोतिना संध्या को लेकर दुशल मद्परदेश की लडाई में एक बार फिर से भारतिय जन्ता पार्टी के वो नेता जिन्होंने कल जिया कॉंग्रेस को छोड़ करके भारतिय जन्ता पार्टी का दामन थामा था उमीद ऐसी की जारी है कि यह नेता फिर से एक बार कॉंग्रेस को थाम लेंगे मुके साहनी के लिए 2024 का चुनाव कई माईनों में खास है 2024 की चुनाव से जुड़ी मुके साहनी ने अपने आपको जहां सोगंद दिलाते हुए लोगों को बिस्वास दिलाते हुए यह कहते नजर आ रहेते कि देखिए हम पर बिस्वास कीजिए हमारा वोट बैंक काफी मजबूत है अब जातिकत जनगरना के बाद में जटका तो लगी गया होगा CM का सपना देखने वाले मुके साहनी को लगे जटके के बाद नई तिलमार तस्वीर बड़ी ख़बर निकलकर सामने आरे नितिस्ट कुमार को ले करके GDU के तरफ से नितिस्ट कुमार एक सचमुछ परधानमंत्री के बड़े उमेदवार के तौर पर है जिनकी चर्चा अकसर की जाती है जिनकी चर्चा करते हुए ना तो हम ठकते हैं और ना ही आप सुनते सुनते ठकते हैं अब खबर ऐसी है कि क्या सचमुछ किसी पवंडर के नई तस्वीरों को साज़ा किया जाएगा किसी नई पवंडर की नई तस्वीरों के साथ आगमन की स्थित्ती को उत्पन कि जाएगी नितिसकुमार ने साफ कर दिया है कि उनके लिए 2024 की आस है चिरागपास्वान की नई मजबूती ने 2024 में खुद को काफी जादा तेज कर रखा है जिससे उनकी अलगे हुए आग और भारतिय जंतापाटी की नई उमीदों को एक नए मजबूती मिल गया है भारतिय जंतापाटी के नए नए मजबूतीयों के साथ एक नए प्रयास ने संघर्स किया है जिसमें आज फिर से चिरागपास्वान की शंघर्स पूर नई तस्मीरों ने देश का ध्यान अपने आप पर केंदरित किया है खेर अपनी बार जरूर लिखिएगा आप क्या सोचते हैं और इसके बारे में आपकी क्या बिचार चिरागपास्वान कितना करेंगे कमाल आगे का चिरागपास्वान की रणनीतियों पर किसना पड़ेगा असर चिरागपास्वान क्या भारतिय जंतापाटी के एजेंडे क को मजबूत करने और बिहार में उसे लागू करने पर मददगार साबित हो पाएंगे अन्य था नहीं इसके बारे में अपनी बातों को जरूर रखेगा विचारों को जरूर बताईएगा और इसके साथ इस वीडियो को जालस जालस शेर किसेगा शुराग पास्मान की भारतिय जनता पाटी ने सिवराज सरकार को इस वक्त बहुत बड़ा जिया ताकत दिया है सिवराज को मिली मजबूती के बात में सीएम की उपाधी के साथ अब इस वक्त सिवराज मामा का नाता लोगों से जोड़ते नजर आ रहे हैं और वह कहते नजर आ रहें कि मामू के खजाने पैसो की कमी नहीं आप जुड़ता ये ना आप कहीं न कहीं काम पर ध्यान दीजिये और इस बार भी भारते जनता पाटी का सरकार बनाईए अब सरकारी जिसकी भी वने आगे चलकर सरत्पवार की नई मजबूती ने नए ताकत को जनम दिया है शरत्पवार दो हजर चौबिस की चुनाव को ले करके अपने धरातल और बातों को रखा है जासरत्पवार ने कहा है कि चाहे जो कुछ भी हो जाए अब लडाई को संगर्श्मूर रणने की परियास होगी और इस लडाई में हमें पता है अगनी परिक्षा भी देनी है पर इस परिक्षा से ना तो कभी पीछे हटे हैं और नहीं हटेंगे इस परिक्षा को देंगे और मजबूती से देंगे बड़ी खबर निकल गट सामने आ रहे हैं इस वक्त भारतिय जनतपाटी जातिकत जनगरना के बाद में खुद को कमजोड महसूस करने के बजाएं और ज्यादा सक्तिसाली और ताकतवर मजूद कर रही है जहां बिहार के प्रदेश अध्यक्ष से ले करके बिहार के तवाम छोटे पड़े भारतिय जनता पाटी के करेकरता नेता लगे हुए हैं वो बिधान सबाचुनाओ से ले करके लोक सबाचुनाओ तक ना तो बैठने का नीर्ने ले लिये हैं तो मानो एक बार फिर से अब वो कहीं न कहीं इतिहास बनाएंगे बिहार में बड़ा रचेंगे बड़ी खबर निकल कर सामने आ रहे हैं उपेंद्र कुस्वाहा को ले करके उपेंद्र कुस्वाहा ने 2024 को लेकर बड़ा बयान दिया है दर्शल 2024 में उपेंद्र कुस्वाहा साफ तोर पर एक बड़े मजबूती के साथ उतरकत आने चाहते हैं चिराग पास्वान समय तकाई अन्य बड़े नेताओं के साथ भारतीर जंत पार्टी की रणनीतियों पर चिराग उपेंद्र कुस्वाहा की मुहर लगती नजर आई है इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ज्यादा से ज्यादा इसे सियर करें लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा यह हिंद वन्दमाद